गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज कर रहे हैं बच्चों हम लोग Class 10th maths NIOS का चैप्टर नंबर 19, चैप्टर है Coordinate Geometry। आज हम शुरू करेंगे एक्सरसाइज इसकी 19.1। लेकिन चैप्टर शुरू करने से पहले हम थोड़ा सा बेसिक्स देखेंगे कि ये जो Coordinate Geometry है ये है क्या और क्यों इसको बनाया गया, क्या ज़रूरत पड़ी इसकी। ठीक है, तो आपको ज़्यादा अच्छे ढंग से समझ में आएगा। तो देखिए बच्चों, हुआ क्या कि अगर मान लीजिए मैं आपको इस जगह के लिए, इस पर्टिकुलर जगह के लिए एक मैं एक स्पेस बनाता हूँ और इस स्पेस में मैं आपको किसी जगह के बारे में पूछूँ इस स्पेस के अंदर, जैसे मान लीजिए ये एक इलाका है, ये एक गांव है, इस जगह पर, इस गांव के अंदर मुझे कहीं पर जाना है, तो कहीं पर जाने के लिए मेरे पास एक एड्रेस होना चाहिए। ठीक है, अब यही एड्रेस हमें किसी व्यक्ति के नाम से पता होता है। जैसे किसी घर में जाना है तो हमें उस घर के व्यक्ति का नाम पता होता है और हम उस व्यक्ति के नाम से ही पूछते पूछते हुए जाते हैं। ठीक है, अब हमें केवल इंसान का नाम पता है, हमें ये नहीं पता कि जाना कहाँ पर है। हम लोगों से पूछते हैं कि आ, इनका घर कहाँ पर होगा, तो ऐसे करते करते वो हमें बताते रहते हैं और हम धीरे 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 उस जगह तक पहुँच जाते हैं। लेकिन अगर हमारे पास एक ऐसा एड्रेस होता जिसके लिए हमें किसी से पूछने की ज़रूरत ना होती, हम एग्जैक्ट वहाँ पर पहुँच जाते सीधा, उसी एड्रेस, उसी टेक्निक को फाइंड करने की जो जो साइंस है उसको कहते हैं हम लोग Coordinate Geometry। असल में इन्होंने क्या किया कि किसी जगह के लिए एक एड्रेस बनाया, पर्टिकुलर एड्रेस, और उस एड्रेस को किसी जगह के लिए इस्तेमाल किया कि किसी जगह को पता करना है तो आप इस एड्रेस पे चले जाइए, आप एग्जैक्ट वहाँ पर पहुँच जाएंगे। आपको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि ये कहाँ पर, वो जगह कहाँ पर है। आप अपनी कैलकुलेशन करेंगे और एड्रेस के थ्रू पहुँच जाएंगे। जैसे मैं क्या कह रहा हूँ, सपोज कीजिए आपको यहाँ पर पहुँचना है। अब यहाँ पर पहुँचना है तो आपको ये तो पता है कि इस घर में कौन जो व्यक्ति रहता है उनका नाम क्या है, लेकिन आपको ये नहीं पता कि आपको यहाँ पर जाना है। आप यहाँ पूछ रहे हैं, यहाँ पूछ रहे हैं, फिर यहाँ पूछ रहे हैं, फिर ऐसे करते करते आप चले गए। लेकिन अगर हम इसको एक तरीके से फाइंड करना चाहें, जैसे मान लीजिए मैं क्या करता हूँ, एक लाइन ड्रॉ कर देता हूँ कुछ इस तरह से, ठीक है, और एक लाइन ड्रॉ कर देता हूँ कुछ इस तरह से, ठीक है, और ऐसे ही करते करते मैं ये सारी लाइंस ड्रॉ कर देता हूँ। याद रखिएगा हमारे पास ये एड्रेस है और ऐसे ही हमने एक सीधी लाइंस भी ड्रॉ कर दी।
और इन लाइंस को हमने नाम दे दिए हैं, कुछ स्पेशल नाम दे दिए हैं हर लाइन को। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर इसको दे देता हूँ A B C D and E, और इसको नाम दे देते हैं हम लोग one two three four five six seven, ठीक है। ये इधर से सेवन है और ये इधर से A B C D E, हमने इसको नाम दे दिया। अब अगर मुझे इस जगह के बारे में इस जगह के बारे में जानकारी चाहिए, मुझे यहाँ पर जाना है, तो देखिए क्या करते हैं हम लोग, ये जो जगह है इसको ज़रा देखिए दो साइड से, एक इस साइड से देखिए और एक इस साइड से देखिए। ये वाली साइड से ये सी लाइन पे आ रही है जगह, देख रहे हैं आप, सी लाइन पर मौजूद है, लेकिन सी लाइन तो पूरी की पूरी है, ये यहाँ से यहाँ तक पूरी सी है, तो हमें कहाँ पर रुकना है वो बताता है हमें ये वाला एड्रेस कि फाइव वाला लाइन जो है वो बता रहा है कि वो सी लाइन पर फाइव लाइन से मिल रही है, तो फाइव लाइन से सी लाइन तो केवल यहीं पर मिल रही है। आप देखिए जो लाइन फाइव है उससे सी केवल यहीं पर मिल रही है, किसी दूसरी जगह पर नहीं मिल रही। तो इन दोनों की मदद से मुझे एक एग्जैक्ट एड्रेस मिल गया, ठीक है। और इस इस एड्रेस की लोकेशन जो है वो एग्जैक्ट मिल गई हमें, इफ्स एंड बट्स नहीं है कुछ भी कि थोड़ा सा इधर थोड़ा सा उधर, नहीं, एग्जैक्ट एड्रेस मिल गया। तो किसी जगह का ये जो एड्रेस है एक्यूरेट या ज़्यादा प्रिसाइसली फाइंड करने के लिए ये सिस्टम बनाया गया होगा, ठीक है। तो आप देखिए जब यहाँ पर एड्रेस आपको रखना है तो उसको रखने का भी एक तरीका होगा। वो तरीका है कि पहले आप इस इस लाइन के बारे में बात करेंगे, क्योंकि ये बेस है ना, आप ये बेस और ये देखिए ये एक तरह से हाइट की तरह है ना, तो ये वाली जो साइड है ना, ये वाला ये बेस, सबसे पहले आप इसको इस एड्रेस को रखेंगे यहाँ पर, यानी ये जो पॉइंट है इसको आपने देखा था ये दो साइड से मिलकर बन रहा है, एक इस वाली से एक इस वाली से, तो पहले इस साइड का एड्रेस रखेंगे, वो क्या होता है सी, और इस साइड पे क्या था वो फाइव, तो इसका जो एड्रेस बना वो बना सी फाइव, ठीक है। आपने कंप्यूटर में भी कुछ ऐसा किया होगा, एम एस एक्सेल में याद होगा आपको, ठीक है, उसमें भी ऊपर ऐसे कुछ गिवन नेम होते हैं और यहाँ पर भी होते हैं, उसका एक सेल होता है, उसका एक एड्रेस होता है, तो उसमें इसका एड्रेस होता है। यहाँ पे हमें इस जगह का एड्रेस फाइंड करना था, ये कुछ वैसा वैसा ही है, बट देखिए अब कोई भी एड्रेस होगा आपको ध्यान रखना है सबसे पहले ये वाला ही साइड आएगा। अब जैसे मैं आपसे ये वाला एड्रेस पूछूं, ये वाला एड्रेस, ये देखिए ये वाला एड्रेस क्या है, बी फोर, देख रहे हैं आप, बी फोर। तो अब हमें एग्जैक्ट लोकेशन मिल रही है, देख रहे हैं आप। पहले हमें एग्जैक्ट नहीं मिल रही थी, हमें नहीं पता था कि कहाँ जाना है, हम इधर उधर भटकते हुए जा रहे थे। अब हम एग्जैक्ट जगह पे जा सकते हैं। ये बहुत जगह काम करता है ये तरीका, इस तरीके को बहुत जगह अपनाया जाता है एड्रेस फाइंड करने के लिए, ठीक है। जैसे आपने देखा होगा जब हम अर्थ में जो अर्थ है, अर्थ तो बिल्कुल गोल है, तो आपने देखा होगा जब आप ज्योग्राफी में आप पढ़ते होंगे तो आपने देखा होगा कि अर्थ में भी कुछ इस तरह की लाइंस बनाई जाती हैं, ठीक है। वो जो लाइंस हैं वो भी एड्रेस फाइंड करने के लिए ही, देखिए इससे एग्जैक्ट एड्रेस मिलेगा हमें। देखा होगा आपने, इन लाइंस के अपने एड्रेस होते हैं, हर एक लाइन का अपना एक नाम होता है, और हमें जो एड्रेस चाहिए होता है हम एक इस लाइन से और एक इस लाइन से उस एड्रेस को फाइंड कर लेते हैं। तो ये भी लगभग लगभग यही चीज़ जो है यहाँ पर भी लागू होती है, ठीक है। इस तरह से इसको कई जगह पे इस्तेमाल करते हैं हम लोग, ठीक है। तो हमने यहाँ से ये देखा कि ये जो Coordinate Geometry है ये असल में किसी ये सहूलियत के लिए कि किसी एड्रेस को अगर हमें फाइंड करना हो ज़्यादा एक्यूरेटली, तो उसके लिए हमने ये इस्तेमाल किया। इसी को हम जब हम Coordinate Geometry में आते हैं तो यही है चीज़, तो यही है, लेकिन इसकी बेसिक्स क्या है ये तो हमने आपको बता दिया कि ये नाम दे दिया आपने, लेकिन ये शुरुआती जो दौर पे हम इसकी बात कर रहे हैं कि जो स्टार्ट्स हुआ तो उसके लिए कुछ बेसिक्स इन्फॉर्मेशन रही होंगी, बेसिक जानकारी लेके चले होंगे, तो वो जानकारी हम यहाँ पे शुरू करेंगे और उसी की हमें एक्सरसाइज में ज़रूरत है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करते हैं हम लोग, एक जब हम याद होगा आपको ग्राफ पेपर पे आपने ग्राफ्स बनाए होंगे, तो आपने ये ये दिख रहे हैं आप, जो जो ये वाला जो साइड है ये और ये वाला जो लाइन जो हमने यहाँ पे ड्रॉ किए थे उसी को बना रहा हूँ मैं, एक ये हो गया और एक ये वाला हो गया, ठीक है। इनको ये एक्सिस कहते हैं, इनको बच्चे इसको कहते हैं एक्स एक्सिस, ठीक है, और इसको कहते हैं वाई एक्सिस। अब इन लाइंस को ज़रा मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ा देता हूँ, ये ये इस तरह से और आगे बढ़ा देता हूँ, और अब मुझे ये एक्स एक्सिस वाली जो लाइन है इसको भी एक्स एक्सिस कहते हैं बट नेगेटिव में, और ये वाई एक्सिस ही है लेकिन नेगेटिव में। इसका मतलब क्या है, देखिए ये एक्स एक्सिस है पॉजिटिव में और ये एक्स एक्सिस है पॉजिटिव में। देखिए क्या करना है हमें कि ये जो ये जो पॉइंट है जहाँ पर ये लाइन और ये लाइन दोनों एक दूसरे को काट रही हैं, ये पॉइंट इसको कहते हैं पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन या इसको कहते हैं ओरिजिन। क्या कहते हैं? ओरिजिन। ओरिजिन वर्ड मतलब आप समझ गए होंगे जहाँ से चीज़ें ओरिजिनेट हो रही हैं, ठीक है। ये कुछ इस तरह से ऐसा है जैसे जैसे सन होता है ना, जब जब हम वो सन बनाते हैं तो आपने देखा होगा सन बनाते हैं तो उसके बाद ना हम लाइंस को ऐसे ले जाते हैं, ऐसे भी ऐसे ऐसे भी ला सकते हैं, ऐसा कोई वो नहीं है, लेकिन आपने देखा होगा आप ऐसे इसी तरह से बनाते हैं। तो आप देख रहे हैं ये एक एक ऐसा सोर्स हो गया जहाँ से चीज़ें ओरिजिनेट हो रही हैं, देखिए जहाँ से लाइट ओरिजिनेट हो रही है, क्रिएट हो रही है, बन रही है। तो ये हमारा ओरिजिन हो गया और ओरिजिन से चार लाइंस जा रही हैं, एक ये हो गया, एक ये हो गया, एक ये हो गया और एक ये हो गया। तो ओरिजिन मतलब क्या हो गया कि जब शुरुआती दौर पे तो कोई भी चीज़ ज़ीरो ज़ीरो रही होगी तो ज़ीरो ज़ीरो हो गया ये ओरिजिन, ठीक है। तो इसका एड्रेस जो है वो हो गया ज़ीरो कॉमा ज़ीरो। उसके बाद जब आप इधर की तरफ चलेंगे और इधर की तरफ चलेंगे तो कैसे चलेंगे, इधर की तरफ चलेंगे इक्वल डिस्टेंस पर, तो ये जो पॉइंट्स हैं ये हमारे पॉजिटिव पॉइंट्स हैं, जैसे ये हो गया one two three four five six seven, और इधर चलेंगे तो ये हो जाएगा माइनस वन, माइनस टू, ये हो गया माइनस थ्री, ये हो गया माइनस फोर, ये हो गया माइनस फाइव, इस तरह से इधर से माइनस में चलेंगे। ये तो हो गया एक्स के लिए बात। तो एक्स के लिए जब आप राइट हैंड साइड पे चलेंगे तो पॉजिटिव हो जाएंगे, लेफ्ट हैंड साइड पे चलेंगे तो नेगेटिव हो जाएंगे। अब हम ऊपर की तरफ आएंगे तो ये वाई के लिए जा रहे हैं हम लोग, ये पॉजिटिव है, one two three four five six seven eight, ये सब पॉजिटिव में, फोर फाइव सिक्स सेवन एट। और इधर से जाएंगे तो ये नेगेटिव में जाएंगे, minus one minus two minus three minus four minus five minus six, इस तरह से। इसलिए हम लोग कह रहे थे कि नेगेटिव है, मतलब यहाँ पे वाई के जो वैल्यूज़ हैं सारे नेगेटिव हैं, ठीक है, ठीक है। तो ये, ये असल में आपने जो पहले भी ग्राफ बनाया होगा, ये दिख रहा है आपको, ये जो ग्राफ पेपर है इसी के एड्रेस बता रहे हैं हम लोग आपको। ये यहाँ पे ये लाइंस हो गई दो, ये एक्स हो गई और ये वाई हो गई, ठीक है। तो ये जो पूरा प्लेन फिगर है, ये जो पूरा, अ, प्लेन फिगर था, इसको हमने लाइंस में जो ड्रॉ कर दिया और इसके चार हमने सेक्शन बना दिए। इन चार सेक्शन को बच्चे हम क्या कहते हैं, देखिए अगर ये पूरा का पूरा एक पेज था, इस पूरे पेज को हमने चार हिस्सों में बांट दिया, तो ये तो फोर्थ पार्ट हो गया ना। फोर्थ पार्ट मतलब ये इस पूरे हिस्से का केवल एक पार्ट है, ये पूरे हिस्से के मिलाकर दो पार्ट हैं। तो ह-, अगर मुझे इसका, अ, हिस्सा बताना हो कि पूरे के कंपैरिजन में ये कितना है, तो मैं बोलूँगा ये एक हिस्सा है टोटल चार हिस्सों में से, तो इसको वन अपॉइंट फोर कहेंगे, वन अपॉइंट फोर पार्ट। और इसी को कहते हैं हम लोग क्वाड्रेंट। क्वाड्रेंट का मतलब क्या होता है कि ये आधे का आधा है। जैसे मान लो ये पूरा एक हिस्सा है, इसका आधा करेंगे तो ये हो जाएगा, ठीक है। तो ये पूरा ऐसे करके ये आधा आधा हो गया, मतलब ये ऐसे करूंगा मैं इसको तो ये हो जाएगा आधा, तो आधा ये हो गया और आधा ये हो गया, हो गया। अब जब इसको भी और एक और बार फोल्ड कर दूंगा तो आपने देखा ये आधे का भी आधा है, तो आधे का आधे का मतलब क्या होता है, उसी को तुम क्वार्टर कहते हैं। जैसे हम बोलते हैं ना एक किलो का एक पाव, तो एक किलो में एक पाव क्या होता है, एक किलो मतलब पूरा एक हिस्सा, उस हिस्से का आधा करेंगे आप तो हो जाएगा वो आधा किलो, और जब उस आधे हिस्से का भी आधा करेंगे आप तो वो हो जाएगा एक पाव, यानी आधे का भी आधा। तो एक पाव का मतलब क्या होता है, टोटल एक हिस्से का चौथा हिस्सा। तो इसको कहते हैं क्वाड्रेंट। क्वाड्रेंट मतलब ये पूरे एक का केवल चौथा पार्ट है, ये भी चौथा पार्ट है। तो ये हो गया इन सारे आ, इन आधे के आधे हिस्सों को हम कहते हैं क्वाड्रेंट। तो ये हो गया फर्स्ट क्वाड्रेंट, फर्स्ट क्वाड्रेंट। ये हो गया सेकंड क्वाड्रेंट, ये फिर हो गया थर्ड और ये हो गया फोर्थ क्वाड्रेंट। आपको एंटी क्लॉकवाइज ही चलना है, ठीक है, यहाँ से यहाँ नहीं चलना है, ऐसे जैसे घड़ी घूमती है ना, घड़ी के ठीक उल्टी दिशा में घूमना है आपको, ठीक है। तो ये जो क्वाड्रेंट है, ये फर्स्ट वाला, आप देखिए, अगर मैं केवल इस क्वाड्रेंट को देखूं और इसको बोलूं कि दो दीवारों से घिरा हुआ है, एक दीवार ये हो गई, एक दीवार ये हो गई, तो ये कौन कौन सी दीवारों से घिरा हुआ है? एक तो एक्स से और एक वाई से, और सारे क्वाड्रेंट आप देखेंगे कि एक्स और वाई दीवार से ही घिरे हुए हैं। तो एक्स में जो दीवार है वो पॉजिटिव वाली है या नेगेटिव वाली है, आपको ये देखना है। एक्स की दीवार तो पॉजिटिव है, और हमेशा पहले किसका एड्रेस आता है? एक्स का। अभी अभी हमने यहाँ पे बात करी थी कि सबसे पहले बेसिक आएगा, बेस वाला आएगा, ठीक है। तो हमने देखा कि ये दीवार तो इससे घिरी हुई है, पॉजिटिव वाली से, तो एक्स की पॉजिटिव दीवार है और वाई की भी पॉजिटिव दीवार है। तो पहले क्वाड्रेंट का जो एड्रेस हो गया वो प्लस प्लस हो गया। फिर हम सेकंड में आए और सेकंड में हमने देखा कि ये एक्स में तो नेगेटिव दीवार है और वाई में पॉजिटिव दीवार है। सबसे पहले एक्स का एड्रेस आता है, फिर वाई का। हमें बोला सबसे पहले इसी का एड्रेस आएगा, इसी लाइन का बस, ठीक है। अब थर्ड पे आ जाइए। थर्ड वाला जो क्वाड्रेंट है ये इस और इस दीवार से घिरा हुआ है। फिर से एक्स इसमें नेगेटिव है और वाई की दीवार भी नेगेटिव है। थर्ड क्वाड्रेंट में negative negative sign. Fourth quadrant में एक्स पॉजिटिव है और वाई की दीवार जो है वो नेगेटिव है। इस तरह से हमने इनके साइन बना ली, ठीक है। तो आपसे पूछेगा फर्स्ट क्वाड्रेंट के साइन क्या होते हैं? प्लस प्लस होते हैं। सेकंड के होते हैं माइनस प्लस, थर्ड के होते हैं माइनस माइनस, फोर्थ के होते हैं प्लस माइनस। आप आगे चलते हैं। अब देखिए ये तो आ, इनके साइन कन्वेंशन हो गए कि मतलब साइन के हिसाब से आपको बताना है। जब आप एड्रेस बताएंगे इन जगह का, जैसे हमने यहाँ पर बताया था तो ए बी सी डी और वन टू थ्री में बताया था, यहाँ पे जो होता है ये प्योरली नंबर्स ही होते हैं सारे, देखे होंगे आपने one two three one two three, ये सब नंबर्स ही हैं, यहाँ पे ए बी सी डी नहीं होता। हो सकता है अगर वो कोई दे देगा अलग से क्वेश्चन में, लेकिन जो बेसिक है वो तो यही है कि नंबर ही होने, ठीक है। तो अब जब आप एड्रेस बताएंगे तो एड्रेस के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जैसे मान लीजिए मैं इस जगह का एड्रेस पूछ रहा हूँ आपसे, तो आप क्या करेंगे, जैसे ये जगह हो गई, मैं यहाँ पर ये ये जगह हो गई सपोज, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, एक लाइन हम दोनों साइड से देखेंगे इसको, देखेंगे आप, हमने बोला था ना कि किसी पॉइंट का अगर एड्रेस पता करना हो तो आप एक इस साइड देखिए और एक इस साइड देखिए, देखिए वो कौन कौन सी साइड में मिल रहा है। तो मैंने इस लाइन पर इसको देखा तो ये मुझे इस थ्री वाले पॉइंट की सीध पर लगा। फिर मैंने इसको इस लाइन से देखा तो ये मुझे सिक्स वाले पॉइंट की सीध पर लगा। तो ये जो जगह है ये दो साइड से, एक्स में तो थ्री और वाई में सिक्स, इस लाइन से मिल रही है, इस लाइन पर जा रही है। तो या मैं ये कहूँ कि थ्री से जाते हुए सिक्स वाली लाइन पर मिलना है, उसको हम उस जगह का एड्रेस कहते हैं।
तो इस जगह का एड्रेस हो गया एक्स से आप चलें थ्री लाइंस पर बिल्कुल सीधा, और देखिए आप हमेशा हम सीधा ही चलते हैं, हमेशा आप ऐसे नहीं चल सकते टेढ़ा मेढ़ा, बिल्कुल सीधा चलना पड़ेगा आपको। थ्री वाली लाइन पर चलते रहिए, चलते रहिए, चलते रहिए, जहाँ पर सिक्स वाली लाइन मिल जाए वहाँ पर रुक जाइए। तो हम थ्री वाली लाइन से चले, सिक्स वाली लाइन ये बिल्कुल सीधी आ रही थी, हम यहाँ पे रुक गए, ये एड्रेस बन गया इसका थ्री सिक्स। ओके, ये हमेशा पहला वाला एक्स का होगा, दूसरा वाला वाई का होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन में आपको ऐसे ही एड्रेस दिया जाएगा, बोलेगा ये रहा थ्री सिक्स का एड्रेस, बताइए इसमें से एक्स कौन सा है वाई कौन सा है। तो हमें पता है पहला वाला एक्स दूसरा वाला वाई। लेकिन ये असल में होता क्या, देखिए जब मैंने थ्री वाली जो लाइन की बात करी थी, आप देखिए थ्री वाला जो लाइन है वो, वो तो थ्री तो शुरू हो रहा है एक्स से, है ना। तो जो थ्री पर जब मैं जा रहा हूँ, आप देख रहे हैं थ्री पर जब मैं जा रहा हूँ तो मैं किस से दूर जा रहा हूँ, कौन सी वाली लाइन से दूर जा रहा हूँ, देखिए कौन सी वाली लाइन से दूर जा रहा हूँ मैं, इस वाली लाइन पर तो मैं हूँ ही हूँ, इस लाइन से तो मैं कहीं दूर नहीं जा रहा हूँ, मैं कहीं पर भी जाऊँ इस लाइन पर अगर मैं हूँ तो इससे तो मैं कहीं दूर नहीं जा रहा हूँ, मैं जा रहा हूँ असल में वाई वाली लाइन से दूर। जरा ध्यान से देखिए, जब मैं थ्री बोल रहा हूँ जो कि एक्स का एड्रेस है, तो मैं दूर जा रहा हूँ वाई से, देख रहे हैं आप। अगर मैं फोर बोल रहा हूँ तो मैं एक्स पर ही हूँ, एक्स से मैं कहीं दूर नहीं जा रहा हूँ, मैं वाई से दूर जा रहा हूँ, देख रहे हैं आप, ये पूरी लाइन जो वाई है मैं सुन। तो असल में एक्स का जो एड्रेस होता है ये वाई से डिस्टेंस को दिखाता है। देखिए, देख रहे हैं आप, एक्स का जो एड्रेस है, एक्स का जो एड्रेस है, ये फाइव एक्स का जो एड्रेस है, सिक्स एक्स का जो एड्रेस है, ये असल में डिस्टेंस दिखा रहा है वाई वाली, कि वाई से कितना दूर है। और अगर मैं वाई के लिए देखूँ, अब देखिए वाई का सिक्स लाइन था, तो वाई का सिक्स पॉइंट तो ये है ना, यहाँ थोड़ी ना है कहीं वाई का सिक्स पॉइंट, वाई का सिक्स जो पॉइंट है वो तो यहाँ पर है। तो जब मैं इस सिक्स पर जा रहा हूँ तो देखिए मैं एक्स से दूर जा रहा हूँ, देख रहे हैं आप, मैं एक्स से दूर जा रहा हूँ, ये एक्स वाली लाइन से दूर जा रहा हूँ। तो ये यहाँ पर आपको इससे कंफ्यूज नहीं होना है कि हम कभी एक्स वाई बोल रहे हैं, कभी इसको वाई का एड्रेस और इसको एक्स का एड्रेस बोल रहे हैं। सिंपल है कि पॉइंट आप बताएंगे तो पहला पॉइंट एक्स का एड्रेस बताता है, ये एक्स का एड्रेस है लेकिन वाई से डिस्टेंस है। तो पहला पॉइंट क्या है, ये address of X and distance from Y, and distance from Y. ये एड्रेस तो दिखा रहा है किसका, एक्स का, एक्स का ही एड्रेस है ये, लेकिन ये नंबर बताता है कि ये वाई से कितना दूर है। ये वाई का एड्रेस है लेकिन बताता है कि ये एक्स से कितना दूर है। समझ गए आप। तो पहला पॉइंट एक्स का एड्रेस और डिस्टेंस फ्रॉम वाई, वाई का address distance from X axis. Okay, तो, तो ये हमारे पास कुछ बेसिक जानकारी थी इससे रिलेटेड। और आपने एक चीज़ और रह गई, देखिए, हाँ एक पॉइंट था कि ये जो लाइन है बच्चे, इसमें ये जो डिस्टेंसेस हैं इसको हम एब्सिसा कहते हैं। जैसे ये जो पॉइंट है, ये इस पॉइंट पर, इस लाइन पर जो पॉइंट है इसको हम एब्सिसा कहते हैं। कौन सी वाली को, एक्स वाली को, एब्सिसा, ठीक है। और जो वाई वाले पॉइंट्स हैं उनको कहते हैं हम ऑर्डिनेट, ऑर्डिनेट। तो ये ऑप्शनल में आ सकता है कि ये ऑर्डिनेट है, ठीक है। और इन दोनों के कॉम्बिनेशन से जो पॉइंट बनते हैं इनको कहते हैं कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेट।
देख रहे होंगे आप कोऑर्डिनेट, कोऑर्डिनेट बोलते हैं ना, जैसे साथ में हम बोलते हैं तो कोऑपरेट, तो साथ में वर्ड के लिए यूज़ करते हैं को, को वर्ड ना, तो उसके लिए एक ये और एक ये, ये दोनों को जब हमने साथ में एड्रेस दिया तो वो बने कोऑर्डिनेट। कोऑर्डिनेट साथ में इसका और इसका एड्रेस जब साथ में लिया गया तो वो इसका एड्रेस बनाए, इसका एड्रेस और इसका एड्रेस जब साथ में लिया गया वो इस जगह का एड्रेस बनाए, तो ये जो एड्रेस कहलाएगा ये कहलाएगा कोऑर्डिनेट। ठीक है, ठीक है। अब हम आगे चल, बस यही जो जानकारी थी इससे ही हमारी एक्सरसाइज और आगे की हमारे जो एक्सरसाइजेज हैं अदर वो भी सॉल्व हो जाएंगी। ठीक है, तो अब शुरू करते हैं हम लोग एक्सरसाइज 9.1 और करते हैं इसका फर्स्ट क्वेश्चन। देखिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। Write down X and Y coordinates for each of the following points. वो कह रहा है ये आपको ए बी सी डी कुछ एड्रेसेस दिए गए हैं जगह के, जैसे हमने यहाँ पर एक जगह बनाई थी ना, इसका एड्रेस था, इस जगह का एड्रेस था ये, तो वैसी किसी जगह के एड्रेस हैं ये, और आपको बताना है ये एक्स और इनके इन एड्रेसेस में एक्स कौन सा है और वाई कौन सा है। तो अभी अभी हमने बात करी थी, पहला वाला हमेशा क्या होता है एक्स, तो 3 वाला हो गया एक्स का कोऑर्डिनेट और दूसरा 3 हो गया वाई का कोऑर्डिनेट। तो बस ये सिंपल हो गया, ये एक्स का है और ये वाई का है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं एक्स कोऑर्डिनेट क्या है 3 एंड वाई कोऑर्डिनेट क्या हो गया, ये भी 3। ठीक है, वैसे इसके लिए एक्स कोऑर्डिनेट हो गया माइनस सिक्स और वाई कोऑर्डिनेट हो गया 5। इसके लिए एक्स कोऑर्डिनेट हो गया माइनस वन और वाई कोऑर्डिनेट हो गया माइनस थ्री, और इसके लिए एक्स कोऑर्डिनेट हो गया 4 और वाई कोऑर्डिनेट हो गया माइनस टू। ओके, लिखना है इसको प्रॉपर ढंग से इस तरह से आपने लिखना है एक्स कोऑर्डिनेट हो गया 3 ऐसे। ठीक है, तो अब ये हो गया फर्स्ट क्वेश्चन। अब करते हैं सेकंड, देखते हैं सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है। Write down distances of each of the following points from the Y and X axis. अब देखिए यहाँ पर आपसे पहले क्वेश्चन में एड्रेसेस पूछे थे कि एक्स का एड्रेस बताइए, वाई का एड्रेस बताइए। अब बोल रहा है कि डिस्टेंसेस बताने हैं आपको। अभी अभी हमने यहाँ पर याद होगा आपको इंट्रो में पढ़ा था कि जो एक्स एक्सिस होता है वो वाई का डिस्टेंस दिखाता है और जो वाई एक्सिस होता है वो एक्स से डिस्टेंस दिखाता है। मतलब जैसे अगर हमने कोई कोऑर्डिनेट प्लेन बनाया होगा, याद होगा आपको यहाँ पर, यहाँ पर जब हमने प्लेन बनाया था तो जब हम एक्स में एड्रेस ले रहे थे, एक्स में जैसे 3 था तो वो वाई से डिस्टेंस था, और जो वाई में एड्रेस था 6, ये देखिए वाई में जो 6 एड्रेस है ये डिस्टेंस किससे, एक्स से। तो एक्स का जो एड्रेस होता है वो वाई का डिस्टेंस दिखाता है और वाई का जो एड्रेस होता है वो एक्स का डिस्टेंस दिखाता है। अभी अभी हमने डिस्कशन किया था, है ना। तो हम यहाँ पे सीधा सीधा इसको लिख रहे हैं, अब मैं इसको एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, वो ऊपर हम कर चुके हैं कि जो ए है, एक एड्रेस है ए टू फोर, तो इसमें एक्स एक्सिस होगा एक्स हो गया हमारे पास टू और वाई हो गया हमारे पास फोर। तो जो एक्स टू है ये दिखाता है distance from y, distance from y is equals to distance from y, और वाई हो गया हमारे पास फोर इज इक्वल्स टू ये है distance from x, distance from x. तो इसको जो लिखने का तरीका है वो ये है कि आपको क्या करना है, जब आप ये टू पे जा रहे होंगे, देखिए जैसे ये जो टू फोर था, इसको देखिए ये टू फोर, तो टू फोर का मतलब ये एक्स में टू था और वाई में फोर था और दोनों पॉजिटिव है, तो मतलब इस टू वाली लाइन पे मैं जब ऊपर जाऊंगा, ऊपर ही जाना पड़ेगा क्योंकि टू वाली लाइन पे मैं जाऊंगा तो टू वाली लाइन पे हम नीचे भी जा सकते थे, लेकिन आपने ऊपर ही क्यों गए आप, क्योंकि हमें वाई में उसने बोला था फोर वाली लाइन से मिलना है, ये देख रहे हैं आप, फोर वाली लाइन से मिलना है, फोर भी पॉजिटिव था, तो हमें अगर फोर वाली लाइन से मिलना है तो वो तो ऊपर ही है, नीचे तो माइनस फोर है, तो इसलिए हम ऊपर गए। तो यहाँ पर जब हम गए तो हमें ये जो एड्रेस मिला इसको हमने कहा टू कॉमा फोर, ठीक है। तो ये जो टू था, देखिए डिस्टेंस किससे, वाई से, और जो वाई में फोर था ये डिस्टेंस किससे, एक्स से। तो मैं जब इधर जा रहा हूँ तो मैं बोलूँगा राइट फ्रॉम द ओरिजिन। ये क्या है, डिस्टेंस फ्रॉम वाई, और इसको मैं लिखूँगा या इसको इस तरह से लिखूँ, यह डिस्टेंस फ्रॉम वाई एंड जब मैं वाई से डिस्टेंस जाऊंगा तो मैं किधर जा रहा हूँ, ओरिजिन से, ये तो ओरिजिन है, ओरिजिन से मैं किधर जा रहा हूँ, राइट हैंड साइड की तरफ, राइट फ्रॉम ओरिजिन। और जो ये वाई में जो फोर है, वाई में जो फोर है ये है distance from x and above the origin, origin से ये ऊपर है तो इसको अबव बोलेंगे, और ये ओरिजिन से नीचे तो इसको बिलो बोलेंगे। तो मैं बोलूँगा ये है distance from x above from origin, okay, ठीक है। तो ये हो गया फर्स्ट Complete. अब देखिए सेकंड वाला बी, ये आ गया माइनस टू कॉमा फोर। तो माइनस टू कॉमा फोर मतलब माइनस टू है ये वाला एड्रेस, देखिए ये हमेशा एक्स का एड्रेस होता है, ये वाला, ये वाई का एड्रेस होता है। तो एक्स में माइनस टू, एक्स में माइनस टू कहाँ है, एक्स में माइनस टू इधर होता है, ये रहा माइनस टू, ठीक है। और वाई में था फोर, तो वाई में फोर यहाँ पर है, तो यानी ये एड्रेस लगभग यहाँ पर होगा, ठीक है। तो कोई बात नहीं, हमें ये पॉइंट प्लॉट करने की ज़रूरत नहीं, बस आप एक्स में देख लीजिए कि एक्स में ये कितना है, माइनस टू। तो माइनस टू हम किधर से जा रहे हैं कि ये डिस्टेंस है वाई से और हम जा रहे हैं ओरिजिन के लेफ्ट में। देखिए आपका लेफ्ट हैंड साइड इधर होता है, तो मैं इसको लिखूंगा ये है एक्स में है ये माइनस टू और it shows, uh, distance from y and left to the origin, ठीक है, और y में है हमारे पास फोर, यह डिस्टेंस शो करता है ये फ्रॉम x and four हम किधर की तरफ गए थे, फोर हम गए थे ऊपर की तरफ पॉजिटिव में, तो मैं बोलूँगा अबव फ्रॉम ओरिजिन। ओके, अब नेक्स्ट सी पार्ट को देखते हैं। अब ये x में हो गया हमारे पास माइनस टू, तो x में माइनस टू, ये तो इसके नहीं हम कर चुके हैं माइनस टू फोर, ये माइनस फोर है, तो x में माइनस टू ये तो बिल्कुल वही है कि माइनस टू है, तो ये हो गया distance from y left to the origin, और y में हो गया माइनस फोर। अब देखिए y में माइनस फोर किधर होता है, माइनस फोर होता है y में नीचे की तरफ, तो ये बिलो दी ओरिजिन ये हो गया ना, तो ये होगा distance from x and below to the origin. ठीक है, अब डी पार्ट देखते हैं इसका। डी है टू कॉमा माइनस फोर, तो x का एड्रेस है टू, मैं बोलूँगा ये शो करता है डिस्टेंस फ्रॉम y, और x में टू देखिए, x में टू इधर है, तो मतलब right to the origin, right to the origin, और y का जो एड्रेस है ये माइनस फोर, ये शो करता है डिस्टेंस फ्रॉम x, और माइनस फोर वाई में किधर है, देखिए माइनस फोर नीचे की तरफ होता है, तो ये तो हम यहाँ पे भी देख चुके थे, minus four distance from x and below to the origin. Okay, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड भी Complete. अब करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री, देखते हैं क्वेश्चन थ्री क्या कह रहा है। Group each of the following points quadrant wise. आपको बच्चे ये जो पॉइंट्स हैं इनको क्वाड्रेंट वाइज बताना है, आपको इसको ग्राफ में प्लॉट करके नहीं बताना है। ठीक है, क्वाड्रेंट का मतलब आपको केवल ये बताना है कि कौन से क्वाड्रेंट में होगा, फर्स्ट में, सेकंड में। याद होगा आपको जब हमने ये वाला क्वेश्चन किया था, ये वाला इंट्रो में किया था कि जब आप एक्सिस बनाते हैं तो ये चार हिस्सों में बंट जाता है और हर एक हिस्से को क्वाड्रेंट कहते हैं। ठीक है, और हमने देखा था पहला जो क्वाड्रेंट होता है उसका एड्रेस होता है प्लस प्लस, ये हमने पढ़ा था। सेकंड का होता है माइनस प्लस, और ये माइनस माइनस होता है, और ये प्लस माइनस होता है, ये फोर्थ का है। और चलना आपको ऐसे, तो मैं इसको यहाँ पे बता रहा हूँ, यहाँ पे बना रहा हूँ मैं आपको इसको। तो पहले वाले क्वाड्रेंट में ये देखो, ये एक्स में क्या होता था, पॉजिटिव वाला एक्सिस होता था, और पहला एक्स का एड्रेस आता है। फिर ये वाई में भी पॉजिटिव वाली एक्सिस थी, तो इसको भी प्लस कहेंगे। पहले क्वाड्रेंट का एड्रेस बन गया प्लस प्लस। अब देखिए ये दिख रहा है आपको, ये वाली जो साइड है ये एक्स में नेगेटिव है और ये वाली साइड वाई में पॉजिटिव है, तो दूसरे का एड्रेस बन गया माइनस प्लस।
ये वाली साइड और ये वाली साइड से ये वाला क्वाड्रेंट बन रहा है, ये वाला पूरा हिस्सा, तो ये एक्स में है नेगेटिव और वाई में है पॉजिटिव, तो ये थर्ड क्वाड्रेंट का साइन बन गया। और फोर्थ का बन गया एक्स में पॉजिटिव और वाई में नेगेटिव, ठीक है। हमेशा पहले एक्स होगा दूसरा वाई होगा, तो ये बन गया फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये बन गया सेकंड, ये बन गया थर्ड और ये बन गया फोर्थ क्वाड्रेंट, ठीक है। ऐसे चलना है घड़ी की उल्टी दिशा में। आप देखेंगे ये जो आप एड्रेस देख रहे हैं ए का, ए का एड्रेस है माइनस थ्री कॉमा टू, तो आप देख रहे हैं पहला वाला है माइनस, दूसरा वाले में साइन नहीं है तो मतलब होगा प्लस, तो माइनस प्लस जो है, माइनस प्लस वो तो सेकंड क्वाड्रेंट में, तो ए लाई करता है सेकंड क्वाड्रेंट में, ठीक है। बी को देखिए, बी है टू कॉमा थ्री, यानी ये भी प्लस और ये भी प्लस, तो मतलब दोनों प्लस प्लस होते हैं फर्स्ट क्वाड्रेंट में, तो ये करेगा फर्स्ट क्वाड्रेंट में, ठीक है। इसी तरह से सी, सी देखिए ये आएगा सेवन कॉमा माइनस सिक्स, तो ये आ गया प्लस, ये आ गया माइनस, और प्लस माइनस प्लस माइनस ये होता है फोर्थ क्वाड्रेंट में, ठीक है। उसके बाद आ गया डी, डी को देखिए one comma one, again plus plus, तो ये आएगा फर्स्ट क्वाड्रेंट। उसके बाद आएगा ई, ई हमारे पास है minus nine comma minus nine, तो ये आ रहा है नेगेटिव और नेगेटिव, और नेगेटिव नेगेटिव आता है, सॉरी ये वाला गलत नहीं, ये वाला गलत हो गया था, ये वाला गलत हो गया था बच्चों। ये देखिए ये इसमें भी नेगेटिव है, इसमें भी नेगेटिव है, दोनों नेगेटिव, तो नेगेटिव नेगेटिव आता है थर्ड क्वाड्रेंट में, और कहीं तो नहीं किया हमने, नहीं, तो नेगेटिव नेगेटिव होता है थर्ड क्वाड्रेंट में। और ई के बाद एफ, एफ देखिए, एफ है हमारे पास माइनस सिक्स कॉमा वन, तो ये हो गया माइनस और ये हो गया प्लस, तो माइनस प्लस आता है किसमें, माइनस प्लस आता है सेकंड में, माइनस प्लस आता है सेकंड क्वाड्रेंट में। फिर एफ के बाद आएगा G, minus four comma minus five, तो देखिए ये भी नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, और ये होता है थर्ड क्वाड्रेंट। जी के बाद एच, एच आ रहा है इलेवन कॉमा माइनस थ्री, तो यानी ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, तो प्लस माइनस आता है फोर्थ क्वाड्रेंट में। उसके बाद एच के बाद आई, आई आएगा, सॉरी पी है यहाँ पर, एच के बाद है पी पॉइंट है, ये थ्री कॉमा ट्वेल्व, ये भी प्लस ये भी प्लस, तो प्लस प्लस आता है आपका फर्स्ट क्वाड्रेंट में, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। पी के बाद है क्यू, क्यू है माइनस थर्टीन कॉमा सिक्स, तो ये आ गया माइनस और ये आ गया प्लस, तो माइनस प्लस होता है, माइनस प्लस माइनस प्लस होता है सेकंड क्वाड्रेंट में, तो ये आ गया सेकंड क्वाड्रेंट, ठीक है। तो ये हो गया क्वेश्चन थ्री Complete और एक्सरसाइज भी हो गई हमारी Complete, 19.1 Complete हो गई। अब नेक्स्ट वीडियो में करेंगे 19.2। तो आज के लिए इतना ही करते हैं, thank you.